दोस्तों, राजू पेशे से फोटोग्राफर था और शादियों में फोटोग्राफी किया करता था। वह काफी आशिकाना मिजाज था, कभी कभार थोड़ी बहुत पैक भी मार लिया करता था। शादी में बहुत दूर दूर तक जाता था वो, क्योंकि बहुत दूर दूर तक और मशहूर था फोटोग्राफी के लिए। एक दिन उसे भीमपुर जाना था और भीमपुर काफी दूर था। सो उसने अपने दोस्त से कहा कि तुम भी मेरे साथ चलो। तो उसने हामी भर दी, ठीक है चलेंगे। दोनों चल दिए। दोनों रास्ते में आपस में बात करने लगे कि आज किसी लड़की को अपने जाल में फंसाऊंगा। तरह तरह के रंगीन सपने दोनों देखने लगे। बातें करते हुए जब शादी के जगह पे पहुंच गए, वहां पर बहुत खूबसूरत सूरत लड़की तैयार सज धज के आई हुई थी। राजू अपने काम में लग गया। वह सोच रहा था कि किसे फंसाऊं किसे फंसाऊं, परंतु कोई उसे घास नहीं दे रही थी। धीरे धीरे समय निकल गया, लड़की के विदाई का समय हो गया और लड़की भी विदा हो गई। रात काफी हो चुकी थी, दो बज रहे थे और घर भी काफी दूर था। सो राजू सोचा कि आज यहीं रुक जाता हूं, आज की रात यहीं काट लेते हैं। दोनों दोस्त घर के पीछे एक बागीचे थे, बागीचे में खाट डालकर सो गए। राजू को कुछ समय बाद बाथरूम की तलब लगी, पेशाब लगी, तो वह बागीचे में थोड़ा आगे बढ़ गया। झाड़ियों से किसी लड़की की आवाज आने लगी और पायल की आवाज आ रही थी और किसी लड़की की चलने की आवाज आ रही थी। सो राजू थोड़ा सा आगे बढ़कर देखने लगा। एक लड़की पेड़ के आगे से निकलकर दूसरे पेड़ की तरफ जा रही थी। सो राजू का मन ललचा गया। उसकी किस्मत का भाग्य चमक चुका था, सितारे बुलंद थे। उसने पूरे सपने देख डाले सुहाग रात के कि आज तो किस्मत बन गई है। वह धीरे धीरे उस पेड़ की तरफ चुपचाप चलने लगा। पेड़ के पास जाकर राजू इधर उधर देखने लगा। एकाएक राजू को जोरदार धक्का लगा। राजू पलट कर देखता है, एक खूबसूरत लड़की सज धज कर सामने खड़ी है। राजू संभलता उससे पहले उसे एक और जोरदार झटका लगा। राजू लड़खड़ा कर जमीन पर गिर गया। वह लड़की एक पेड़ के अंदर समा गई। राजू को काटो तो खून नहीं, डर के मारे आंखें पथरा गई थी। अब बेहोशी सी छाने लगी थी। सारे भूत उड़ गए थे, चिड़िया सर पर मंडरा रही थी। राजू काफी डर गया था। अब उसे होश ही नहीं था संभलने का। अब एक टक से वह पेड़ को देखे जा रहा था कि आखिर इस पेड़ में वह लड़की घुसी कैसे। उसके सुहाग रात के सारे सपने काफूर हो चुके थे। जब बहुत देर हो गई तो दोस्त को ना पाकर राजू का दोस्त उसे देखने के लिए बागीचे की तरफ चल दिया। राजू को एक टक पेड़ की तरफ देखता रहा।
इसे देखकर उसका दोस्त उसे झकझोर दिया। झकझोरने के बाद राजू जब होश में आया तो राजू ने सारी बात अपने दोस्त को बताई। दोनों दोस्त रात में ही गाड़ी स्टार्ट किए और घर की तरफ रवाना हो लिए। राजू कान पकड़ लिया कि आज के बाद मैं किसी लड़की के ऊपर डोरे नहीं डालूंगा, किसी के साथ सुहाग रात के सपने नहीं देखूंगा, रात में तो बिल्कुल ही नहीं। तब से राजू काफी सुधर गया। कहानी कैसी लगी, वीडियो पसंद आई हो तो लाइक जरूर करिएगा, कमेंट कीजिएगा। कहानी अगर आप अंत तक देखते हैं तो हमारे चैनल की तरफ से आपको एक गिफ्ट इनाम के तौर पर दी जाएगी। आप कमेंट कीजिए, बहुत जल्दी एक इनाम की घोषणा कर दी जाएगी। हमने एक चूज कर लिया है जिसको हमें गिफ्ट देना है, बहुत जल्दी उनके नाम की घोषणा हो जाएगी। अगर आप लास्ट तक वीडियो देख रहे हैं तो कमेंट जरूर करिएगा, हो सकता है शायद आप उसी में से हो, क्योंकि बहुत लोग कमेंट करते हैं, हमने उन्हीं के कमेंट में से एक को चुना है। तब तक के लिए हम चलते हैं।